नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा ट्रेंड के बारे में, क्योंकि इसके ऊपर मुझे बहुत सारे कमेंट्स, अ, कंटिन्यूसली आ रहा है कैसे ट्रेंड्स के ऊपर क्या किया जाए। देखिए, अ, जिस तरीके से, अ, बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, उसको, उस कमेंट्स को देखकर मुझे एक ही चीज़, अ, याद में आ चुकी है। जब मैं बिगिनर था, मैं जिस तरीके से काम कर रहा था उसी तरीके से जो लोग कमेंट्स कर रहे हैं वो भी बिगिनर है। देखिए, ये बोलना मुझे थोड़ा सा, अ, गलत भी लग रहा है, फिर भी कहना ज़रूरी है, क्योंकि बिगिनर्स जितने सारे लोग होते हैं जो मार्केट में फर्स्ट टाइम आए हैं, तो वो वही कंपनी के ऊपर काम करते हैं जो हाई फ्लाइंग कंपनी हो चुके हैं। हाई फ्लाइंग का मतलब जो कंपनी लगातार भागते चले जा रहा है, उसका कोई ऊपर साइड में कोई लेवल भी नहीं है, और दूसरी बात उसका वैल्यूएशन बहुत हाई है। मैं इसे क्यों बात बता रहा हूँ, आप खुद ही देख लीजिए। कंपनी का खुद इंडस्ट्रीज पी रेशियो कितना है, 54, और कंपनी के पी रेशियो कितना है, 205। अगर मैं इसी को खुद की एवरेज पी रेशियो 5 साल में देखूँ तो एक टाइम कंपनी का पी रेशियो चला गया था 600 तक। तो आप कहेंगे था 600 तक गया था, आज 200 है, और कोविड के टाइम में भी 200 था, तो आप बोल रहे हैं कि हाई वैल्यूएशन है। देखिए, कंपनी के इंडस्ट्रीज पी रेशियो तो हाई है ही, साथ ही साथ कंपनी खुद की एवरेज पी रेशियो कितना है, 178, मतलब कंपनी ऑब्वियसली हाई में है। और दूसरी बात, कंपनी के ऊपर हाई होने के पीछे रीज़न और कुछ नहीं है, कंपनी लगातार भागते चले जा रहे हैं, सिर्फ यही कारण की वजह से कंपनी का बिजनेस का ग्रोथ हुआ। बिजनेस का किस, किस तरीके से ग्रोथ हुआ आप देख सकते हैं। नौ सौ से नौ सौ करोड़ से 1300 करोड़ बने, 2000 बने, 3000 बने, मतलब सेल्स हर साल कंपनी बढ़ते चले गए। एक्सपेंस को कंपनी कंट्रोल में रखे, उस बेसिस में नेट प्रॉफिट 17 करोड़ से 21 करोड़ तक लॉस हो गया था। उसके बाद 44 करोड़, आज 700 करोड़ तक प्रॉफिट हुआ। तो क्वेश्चन ये आएगा कि सर इतना प्रॉफिट क्यों हो गया, डायरेक्टली 45 से लेकर 700 करोड़, क्या इसी बेसिस में भाग रहा है? बिल्कुल नहीं। कंपनी के एक्चुअली तो आधा से इनकम आया था, अगर आधा से इनकम को हटा दिया जाए तो कंपनी का नेट प्रॉफिट में ऑपरेटिंग प्रॉफिट परसेंटेज आप देखिए पिछले सालों की तुलना से भी कम है। तो कंपनी जब प्रॉफिट कम कर रहा है तो उस बार भी कंपनी क्यों भाग रहा है? तो एक फोमो बाइंग हो रहा है, मतलब fear of missing out buy हो रहा है। लोगों के मन में यही डाउट है कि चलो मैंने इस जगह पे बाय नहीं किया तो चलो यहाँ पे बाय कर लेता हूँ, और उसके बाद यहाँ पे बाय कर लेता हूँ, और यहाँ पे बाय नहीं हुआ तो चलो यहाँ पे कर लेता हूँ, यहाँ पे नहीं हुआ तो चलो यहाँ पे कर लेता हूँ। तो एक फोमो बाइंग है। तो आप कहेंगे सर मैं अगर यहाँ पे करता तो मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट होता, तो क्या कोई गारंटी है? देखिए, गारंटी तो मार्केट में कुछ भी नहीं है। तो यहाँ से भी ऊपर जाएगा, मैं ये नहीं मा-, ये नहीं कहूँगा कि यहाँ से ऊपर नहीं जाएगा, फिलहाल के लिए ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा वो आपको देखना है। क्योंकि देखिए, जब भी मैंने कुछ इस तरीके से रेंज की बे-, के बेसिस में एक लेवल मिला था, जब ब्रेकआउट हुआ तब मैंने एक डिसीजन लिया था पॉजिटिवली और एक एंट्री भी लिया था, और वो भी एक छोटे मोटे क्वांटिटी के साथ। मान के चलिए मैं किसी कंपनी को किसी कंपनी के ऊपर अगर मैं 100 क्वांटिटी के साथ काम करूँगा तो जब भी मैं रिक्सी कंपनी देखता हूँ तो उसमें मैं 10 से 15 क्वांटिटी के साथ ही काम करूँगा। तो आप कहेंगे सर 15 क्वांटिटी में काम करने से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा? देखिए मैं वो फ़ायदे के लिए काम नहीं करता हूँ, वहाँ पे मैं काम इसीलिए करता हूँ क्योंकि उस स्ट्रेटजीज़ को मुझे समझना पड़ेगा। हमें पेन पेपर में स्ट्रेटजीज़ को समझता नहीं हूँ, मैं छोटे-मोटे क्वांटिटी के साथ काम करके भी उस स्ट्रेटजीज़ को समझता हूँ कि एक्चुअली उस स्ट्रेटजीज़ में कितना दाम है। पेन पेपर में लिख कर रखूँगा तो कभी भी मुझे उसका इफेक्ट नहीं दिखेगा। तो इसलिए हमेशा मैं बोलता हूँ अगर आपको बैक टेस्टिंग करना है, आपको अगर सीखना है तो आप एक क्वांटिटी के साथ भी आप काम करके सीख सकते हैं। मार्केट में ये सबसे अच्छी बात है कि आप एक क्वांटिटी के साथ भी काम करके काम सीख सकते हैं। आ, मैं ये नहीं कहूँगा कि आप कल ही जाकर हर कंपनी का आपको पसंद आए तो उसके ऊपर हर कंपनी के ऊपर एक एक करके क्वांटिटी बाय कर लीजिए, ऐसे बिल्कुल नहीं। जहाँ पे आपको स्ट्रेटजीज आपको मिल रहा है, जहाँ पे आपने डीपली रिसर्च किया और उसके ऊपर आपको लग रहा है कि हाँ यहाँ पे पोटेंशियल है टारगेट पाने का, चांसेस तो नहीं है, पाने का चांसेस है, तो उस जगह पे आप एक क्वांटिटी के साथ भी एज ए प्रैक्टिस के लिए, एज ए टेस्टिंग के लिए आप काम कर सकते हैं। देखिए ये मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको मैं जिस तरीके से काम करके आज यहाँ तक पहुँचा हूँ वही मैं आपको श-, अ, मतलब सॉल्यूशन बता रहा हूँ। क्योंकि देखिए पेपर में जब ट्रेडिंग करेंगे ना तो पेपर में जो ट्रेड होता है उसमें क्या होता है तो आपको प्रॉफिट लॉस हुआ तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो पेपर ट्रेडिंग है। अगर एक क्वांटिटी के साथ भी आप काम कर लिया ना तो आपको एक इफेक्ट दिखेगा। मान के चलिए आपने 500 रुपया किसी कंपनी के ऊपर लगाया और उसमें आपको मान के चलिए 30% का लॉस हुआ, तो 30% का लॉस होने का मतलब है अराउंड डेढ़ सौ रुपीज़ का लॉस होना। अगर वही कंपनी अगर आपको 30% प्रॉफिट दिया तो आपको डेढ़ सौ परसेंट, डेढ़ सौ रुपीज़ का प्रॉफिट होगा। तो आप कहेंगे सर डेढ़ सौ रुपया में क्या होगा आज के दिन में? देखिए यहाँ पे कुछ नहीं होगा, डेढ़ सौ रुपीज़ में कुछ, कुछ नहीं मिलेगा, फिर भी आपको जो कॉन्फिडेंस मिलेगा ना वो आपको लाइफ टाइम अचीवमेंट कराने के लिए काफ़ी है। क्योंकि कॉन्फिडेंस ही इस ले-, इस मार्केट में सबसे बड़ी बात है। आपका कॉन्फिडेंस उस स्टॉक के ऊपर, उस कंपनी के ऊपर हाई होना चाहिए। तो देखिए इतने सारे बात मैं बोल चुका हूँ और शायद बहुत सारे लोग नाराज़ भी हो जाएंगे कि सर आप ज़्यादा ज्ञान दे रहे हैं। देखिए <laughs> मैं यहाँ पे कोई ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, मैं, मैं जिस तरीके से काम करके आज इस मुकाम तक पहुँच चुका हूँ वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर उसको जानना है तो आप कंटिन्यू करिए, अगर आप, आपके कुछ नॉलेज है, आपके कुछ टेक्निक है तो उस हिसाब से काम करिए। तो बेसिकली देखिए यहाँ पे जो रेंज क्रिएट हुआ था उस बेसिस में मैंने छोटे-मोटे क्वांटिटी के साथ काम कर फाइनली देखिए टारगेट को अचीव किया। और देखिए मुझे कुछ दोस्तों ने ये भी कमेंट किया सर मैंने हाई लेवल में बाय करके रखा हूँ तो मैं क्या करूँ। देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि कोई भी टेक्निक के टेक्निक बेसिस को ना समझ कर किसी भी जगह पे बाई सेल करना बहुत बड़ा गलत डिसीजन होता है। तो मुझे लगता है आपने रिस्की गेम खेला है तो आप आपके रिस्क के हिसाब से जरूर चीज़ों को समझिए, क्योंकि मुझे लगता है अगर इस लोअर साइड को अराउंड 5000 लेवल को अगर ब्रेकडाउन करे तो एक बड़ा फॉल हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ग्लोबली मार्केट में एक नेगेटिव न्यूज़ कंटिन्यूसली आ रहा है, चाहे वो बांग्लादेश का न्यूज़ हो, चाहे वो इराक और इसराइल का न्यूज़ हो, चाहे वो यूएस न्यूज़ हो, चाहे वो जापान न्यूज़ हो, तो सारे न्यूज़ का इम्पैक्ट डायरेक्टली इंडियन मार्केट के ऊपर पड़ ही जाते हैं, तो उसका एक भारी भरकम नुकसान देखने को मिल सकता है। हाँ, इसका रिकवरी कब होगा, वो कब फिर से बाउंस बैक करेंगे, इसको बोलना थोड़ा सा रिस्क हो जाएगा। बाकी आपके क्या रिस्क है जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट कंपनी उसका नाम है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। हमेशा मैं बोलता हूँ कि जब भी मैं बाई करता हूँ इसमें मुझे हमेशा प्रॉफिट होता है, ऐसे बिल्कुल नहीं। आप खुद ही वरुण बेवरेजेस को देखेंगे तो देखिए जब भी इस तरीके से रेंज के बेसिस में मैं छोटे मोटे क्वांटिटी के साथ काम किया, क्योंकि हाई लेवल में मैं कभी भी ज़्यादा क्वांटिटी के साथ काम नहीं करता हूँ, तो ब्रेकआउट हुआ, इस लेवल में बहुत बार होल्ड किया, फाइनली इस लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर तो गया था, उसको फिर से रिटेस्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि देखिए वरुण बेवरेजेस लिमिटेड जो है वो पेप्सी का प्रोडक्ट बेचते हैं और पेप्सी का जो मार्केट में डिमांड है वो गर्मी के टाइम में बहुत ज़्यादा होता है। अभी थोड़ा सा डिमांड थोड़ा सा कम हुआ, अभी देखिए फेस्टिवल का माहौल आएगा तब इसका डिमांड फिर से पीक लेवल में चला जाएगा। तो बिजनेस का सिचुएशन है, हर बिजनेस हर टाइम चलता नहीं है, कुछ बिजनेस सीजनेबल होते हैं, कुछ बिजनेस लाइफ टाइम चलते हैं। जैसे एफ एम सी जी प्रोडक्ट, आप कुछ भी हो, युद्ध भी स्टार्ट हो जाए, कुछ भी हो जाए, क्या लोग खाना पीना छोड़ देंगे? बिल्कुल नहीं। थोड़ा सा कम हो सकते हैं मगर खाना पीना नहीं छोड़ेंगे। जैसे मेडिकल, मेडिकल सेक्टर में जैसे फार्मास्यूटिकल्स प्रोडक्ट्स, जैसे आप, आप बोल सकते हैं अगर किसी कंट्रीज़ में वॉर लग गया, किसी कंट्रीज़ में लॉकडाउन लग गया, किसी कंट्रीज़ में इंफ्लु-, अ, मतलब, अ, क्राइसिस आ गया, तो क्या मेडिकल सेक्टर बंद हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं, उसका ग्रोथ कंटिन्यूसली रहेगा। तो कुछ सेक्टर के हमेशा प्रॉफिटेबल बिजनेस हमेशा हर साल में चलते रहते हैं, कुछ बिजनेस सीजनेबल में चलता है। तो वीवीएल एक ऐसे प्रोडक्ट है, ऐसे कंपनी है, उसका बिजनेस हमेशा नहीं चलता। फिर भी आ, कितना लंबा जर्नी होने के बाद, देखिए इतना लंबा जर्नी होने के बाद कभी ना कभी तो रुकना चाहिए था। तो मुझे लगता है शायद इसीलिए वो करेक्शन हो रहा है। तो मेरा तो ट्रेड बहुत पहले से ही है, मैं इसके ऊपर अ, अभी इंतजार करके देखूंगा क्या होने वाला है। ठीक है, वीबीएल के ऊपर अ, मुझे लगता है टाइम लगेगा, क्योंकि वीबीएल के ऊपर जो क्वार्टर रिजल्ट है, अगर वो मैं आपको बता दूं, कंपनी इस बार भी हाईएस्ट सेल्स जनरेट किया और एक्सपेंस मिटाने के बाद हाईएस्ट प्रॉफिट भी जनरेट किया। जब कंपनी हाईएस्ट सब कुछ जनरेट कर रहा है, उसके साथ साथ कंपनी इस बार कर्जा भी ज़्यादा लिया। हाँ, एक दोस्त ने मुझे कमेंट्स किया, सर कर्जा तो बहुत ज़्यादा है, क्या वो उसको मिटा सकते हैं? हाँ, ज़रूर मिटा सकते हैं, क्योंकि पहली बात कंपनी के पास फिक्स्ड एसेट बारह हज़ार है और कंपनी का रिजर्व कितना है, सात हज़ार नौ सौ करोड़। ये दोनों को अगर जोड़ा जाए तो कंपनी का जो कर्जा है बहुत कम है, तो इजीली वो मिटा सकते हैं। तो जिसके पास रिजर्व ज़्यादा है, फिक्स्ड एसेट ज़्यादा है, तो उसको बेचकर भी वो, वो कर्जे को तो मिटा सकता ही ना। तो हाँ, अभी वो उसको बेचने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बिजनेस ठीक ठाक चल रहा है तो उसको बेचने का क्या ज़रूरत है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर दो बड़े इन्वेस्टर ने टारगेट रखा है, जैसे वरुण बेवरेजेस के ऊपर टारगेट रखा है अठारह सौ पचास के आसपास, वो भी मोतीलाल ओसवाल ने, और दूसरा एक बड़े इन्वेस्टर जेफरीज, वो भी इस कंपनी के ऊपर टारगेट रखा है अठारह सौ के आसपास।
तो बाकी आप, आपके क्या टारगेट है, आप किस तरीके से काम करते हैं, जरूर मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। आपने अगर एंट्री लिया है तो कौन सा लेवल में एंट्री लिया वो भी मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है एवेन्यू सुपरमार्ट, जिसको हम लोग डीमार्ट नाम से जानते हैं। देखिए डीमार्ट के ऊपर मैं बहुत दिनों से इंतजार कर रहा था कि कंपनी का रिजल्ट कब आएगा। फाइनली उसका रिजल्ट आ चुके हैं। कंपनी शानदार तरीके से इस बार भी सेल जनरेट किया, चाहे वो क्वार्टर्स हो चाहे वो ईयर हो, दोनों को ही कंपनी एस्टीमेट के हिसाब से ब्रेक कर पाए, तो एक अच्छी बात है। और नेट प्रॉफिट भी देखा जाए तो 659 से लेकर 774 फोर करोड़ तक कंपनी का प्रॉफिट जनरेट हुआ। मतलब सेल्स एंड प्रॉफिट दोनों ही पॉजिटिवली यहाँ पे देखने को मिला। इसका डायरेक्टली इंपैक्ट कंपनी के ऊपर अपकमिंग टाइम्स में आपको देखने को मिल सकता है। बाकी एज ए इन्वेस्टर इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा ट्रस्ट भी करा है, क्योंकि बीच में कंपनी का एफ एस ने कुछ क्वांटिटी को सेल ऑफ किया था, फिर से वो होल्डिंग को बढ़ा दिया, आठ साढ़े आठ परसेंट से साढ़े सात परसेंट कर दिया था, आज वो नौ परसेंट से ऊपर होल्डिंग को कंटिन्यू कर रहा है। और डी एस के पास सात परसेंट होल्डिंग था, वो आज आठ परसेंट के आसपास होल्डिंग है। तो माल किसने बेचा? पब्लिक ने माल बेचा, क्योंकि प्रोमोटर तो कोई माल बेचेंगे नहीं, तो जिसका डायरेक्टली फ़ायदा इंस्टीट्यूशन उठा रहा है। क्यों उठा रहा है? क्योंकि इस कंपनी आज फिर से यू टर्न लेकर जिस तरीके से करेक्शन हो रहा है, मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि अच्छे कंपनी अगर आपको, अ, एटलीस्ट टॉप लेवल से डाउन लेवल तक देखो तो 50% क्रैश हो गया था। तो अच्छे कंपनी हमेशा अगर 50% तक करेक्शन दिखे तो कभी ना कभी वो यू टर्न लेकर ऊपर जाएगा। तो अगर कोई नीचे लेवल से एकदम 50% के आसपास से अगर बाय करता तो उसका अभी फ़िलहाल के लिए जो टारगेट मिलता ऑलमोस्ट 60% के आसपास। तो मैंने इस कुछ इस तरीके से लेवल्स में एक पैटर्न्स बना था, जो पैटर्न्स को मैंने यूज़ किया, यहाँ पे एक काफ़ी धाना पैटर्न्स बना था, उसका टारगेट तो अचीव हो चुके हैं। दूसरा फिर से एक एंटी बनने जा रहा है, एक पहले से कप बन के तैयार है, दूसरी बार एक हैंडल भी बना है। और काफ़ी धाने पैटर्न्स बनने के बाद फिर से मुझे लगता है एक पैटर्न्स यहाँ पे क्रिएट करेगा, उसके बाद शायद कंपनी के ऊपर कुछ पॉजिटिव डिसीजन बन सकते हैं। तो इंतज़ार करूँगा, जब मौका मिले तो आपके साथ भी शेयर करूँगा। और हाँ, मेरे वीडियो में आपको हमेशा कुछ नया नया सीख चीज़ सीखने को मिलेगा, तो अगर सीखना चाहते हैं तो कंटिन्यू करिए। अगर आप बाई सेल करना चाहते हैं मेरे वीडियो को देखकर तो आप इस वीडियो से दूरी रहिए, क्योंकि मेरे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। अगर रिस्क लेना है तो आपके हिसाब से लीजिए, आपके SEBI registered एडवाइजर के साथ बातचीत करके काम करिए। मेरे तरफ से कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन कभी नहीं होता है। और हाँ, मेरे कोई पेड वर्जन भी नहीं है, मेरे कोई कोर्सेज भी नहीं है, आ, मतलब फीस लेकर कोई कोर्सेज भी नहीं है। मैं हमेशा यूट्यूब में ही सारे वीडियोस डालता रहता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आपको वैल्यूएबल कंटेंट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और लाइक भी करना होगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है DJ media print and logistic limited. तो DJ media print logistic limited basically एक छोटा सा कंपनी है, एक नैनो कैप टाइप कंपनी है। तो कंपनी का अनाउंसमेंट ये है कि कंपनी BONUS देने जा रहा है 9 तारीख को, मतलब कल के दिन कंपनी हर एक के बदले 2 शेयर देने जा रहा है। तो जो लोग BONUS पाना चाहते हैं इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करें, उसके बाद काम करें। वीडियो में अच्छा जानकारी मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। Thank you.